नमस्ते बच्चों, आज हम एक मज़दर कहानी बढ़ेंगे, कहानी का नाम है आलू, मालू और कालू मालू आज पहली बार वगीचे में सची तोड़ने गया मालू ने तोड़े लाल तमाटर, लंबिक वैंगन और हरिभरी भिंडी दादी जी ने कहा, शाब पाश मालू, जाओ, फोड़े आलू भी ले आओ मालू ने सारे पेड, भेले और फोगे देखे, आलू पढ़ी दिखाई नहीं दिये दादी आलू अभी होगे नहीं, मालू ने खाली तोपरी रख दी नहीं मालू, बहुत आलू उग रहे हैं, ध्यान से देखो, दादी ने समझाया मालू फिर गया बगीचे में, पीछे पीछे कालू भी चल पड़ा मालू आलू खोज रहा था, ही उसे सुनाई दिया, हो, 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 ओ, हो, रुख, रुख, कालू, मालू तोड़ा, बगीचा खराम मत पर मालू ने देखा, कालू ने गड़ा-कोदा हुआ था, खुदी मिटी में थे, मोटे-मोटे आलू वाह, कालू, धूंबे निकाले आलू, तोपरी भरकर बोला मालू मालू को दादी जी ने क्या काम दिया? मालू को दादी जी ने सब्जियां इकठा करने का काम दिया मालू बगीचे से कौन-कौन सी सब्जियां इकठा करने लाया? मालू बगीचे से लाल तमाटल, लंबे पैंगल और हरी भरी भिंदी साथ में थोड़े आलू लेकर आया आलू को किस ने ढूंडा? आलू को कालू ने ढूंडा आलू को कालूने कैसे ढूंडा? कालूने आलू ढूंने के लिए घटाख होदा आलू कहां उकते हैं? पेड़ के उपर या जमीन के नीचे? आलू जमीन के नीचे उकते हैं क्या आप एक और सब्जी का नाम बताएंगे जो जमीन के नीचे उकती है? जमीन के नीचे उबने वाली सब्जियां है? गाजर, मूली, अर्भी, शलगम और भी बहुत सारे सब्जियां वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चानल को सब्सक्राइब करेगा वीडियो को शेयर करेगा टेक केर बाई बाई